Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है CANDLE WAX रीडिंग और आज हम देखेंगे कि आपके लिए क्या क्या गाइडेंस आ रहा है, क्या क्या मैसेजेस आ रहे हैं from the spirit world, from the universe, from the divine angels. Okay, so यहाँ पे जो जो मैसेजेस आएंगे, जो जो क्लूज आएंगे, सो डेफिनेटली मैं उसको एक्सप्लेन करूंगी कि क्या यूनिवर्स आपके तरफ कुछ मैसेजेस है जो आपकी तरफ पहुंचाना चाहते हैं और आपको इस वक्त सुनने चाहिए वो चीज़, ताकि आगे जाके आपको आसानी सा हो, सारे सिचुएशंस जो है ना, सारे प्रॉब्लम्स जो है आपके लाइफ में वो डिसअपियर हो जाए, वो दूर हो जाए और जो भी आपका सपना है वो सारे पूरा हो जाए। So let me see what's coming for you, ठीक है, वो देख लेते हैं। सो, आ, ये जो रीडिंग होगा ये डेफिनेटली Timeless है, जेंडर न्यूट्रल है, मेल फीमेल सभी के लिए है। So you don't need to worry और आप इसको कभी भी देख सकते हो टाइमलाइन पे, जब भी आएगा आपके लिए। So let's see what's coming and channel को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें, Instagram में फॉलो करें। Instagram का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। So let's see guys. So universe, spirit guides and angels, please guide me the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए क्या आने वाला है इन द फ्यूचर और मैसेजेस क्या क्या है जो मुझे उनके तरफ भेजने चाहिए। ओके, पहली दफ़ा जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है the letter was the X, X. तो एक्स हो सकता है ये क्रॉस को भी इंडिकेट कर सकते हैं। Now may be आपको लग सकता है कि कुछ अपॉर्चुनिटीज, कुछ मौके आपके लाइफ से बिल्कुल गायब हो चुका है, ठीक है, वो सिचुएशंस आपके सामने और आ नहीं सकता, वहाँ पे कोई भी आपको उम्मीद का किरण नज़र नहीं आ रहे हैं। बट यहाँ पे यूनिवर्स आपके तरफ वो इस तरह से इशारा करना चाहते हैं कि मे बी वो एक टेम्पोररी सिचुएशन है, मे बी टेम्पोररी ब्लॉकेज है, या मे बी टेम्पोररी कुछ इस तरह से है कि शायद आपको लग रहा है कि वहाँ पे रास्ता जो है वो बंद है, बट बिल्कुल ऐसा नहीं है। कुछ क्लूज मुझे देना है कि जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे, अगर तो एकदम मॉर्निंग मॉर्निंग होगा, अर्ली मॉर्निंग, एकदम सूरज का किरण, ठीक है, पहली दफ़ा आपके मतलब आप मतलब होगा, मतलब maybe it is around 5:30 to 6 o'clock in the morning या बहुत ज़्यादा आफ्टरनून होगा, ठीक है। एंड मुझे इस तरह से लग रहा है आपकी जो घर का जो फ्लोरिंग है, ठीक है, हो सकता है कि रेड या ब्राउन कलर का हो, रेडिश टाइप का हो, या जिस तरह से आ, आ, पहले ज़माने में हुआ करता है ना एकदम रेड फ्लोरिंग, उस तरह से मुझे कुछ लग रहा है। ओके, किसी के साथ मुझे लग रहा है आपका फाइट हुआ है, या हो सकता है वो आपके फ्रेंड हो, maybe your relative, maybe your family, maybe your brothers sisters, और आप बहुत ज़्यादा गुस्से में होंगे, ठीक है। जिस वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा डीप थिंकिंग होगा आपका, सोच रहे होंगे कॉन्स्टेंटली आप किसी विषय में, हो सकता है आपका करियर रिलेटेड हो, may be personal life related हो, लेकिन आपको हो सकता है काफ़ी ज़्यादा आप कंटेम्पलेट कर रहे होंगे उस दौरान, या डीप थिंकिंग होगा। हम्म, कुछ स्क्वायर ऑब्जेक्ट आपके आसपास हो सकता है, मे बी अ ब्रीफ केस और अ बॉक्स और समथिंग, ठीक है, आपके सामने हो सकता है, या हो सकता है वो चीज़ को यहाँ पे देखो अच्छा सा एक टी पॉट बन चुका है। हो सकता है कि आपको you wanted to take some coffee और tea in the morning and उसी टाइम पे आपको सुझा नहीं, वीडियो देखते देखते पी पी लेते हैं, इस तरह से हो सकता है। बॉक्स में कुछ भी हो सकता है, बॉक्स कैन बी इंडिकेटिंग आपके लिए गिफ्ट आ रहा है जो शायद आपको पता नहीं, क्लोज्ड है, लेकिन धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा कि वो गिफ्ट क्या है आपके साथ, क्या क्या सरप्राइजेस, ठीक है, उस बॉक्स से निकलेगा। बॉक्स देखने से हमें बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी भी होता है, ट्रेजर बॉक्स भी हो सकता है वो। ओके, स्टील का बॉक्स हो सकता है, या हो सकता है वुडन बॉक्स हो, या जस्ट ऐसा पेपर। ओके, यहाँ पे सी लेटर इम्पोर्टेंट है। ओके, यहाँ पे अच्छा सा एक रेड बन चुका है देखो। सो, आपके लिए मुझे लग रहा है आने वाले समय में you will make a team, ठीक है, because rats work together as a team, या हो सकता है काफ़ी ज़्यादा क्लोज बॉन्ड हो जाए आपको अपनी फैमिली मेम्बर से। अगर कुछ प्रॉब्लम्स भी चल रहे थे, कुछ इश्यूज हो रहे थे, वो तो वहाँ पे सारे प्रॉब्लम सॉल्व होंगे। आप शायद अपने मन मर्जी से शादी किए होंगे तो आपके फैमिली जो है थोड़ा खफा थे आपसे, लेकिन वो सब कुछ सही हो जाएगा। आपके पार्टनर का भी फैमिली ऐसा हो सकता है कि वो बिल्कुल राज़ी नहीं थे, लेकिन जिस तरह से जिस माहौल पे आपका शादी हुआ, जो सिचुएशन था, वो सारे सिचुएशंस जो है ना मुझे सॉल्व होते हुए दिखाई दे रहा है। Okay, something V letter is formed and I letter is formed. अच्छा, आपके जो घर हो सकता है वो हो सकता है पेंटेड आउटसाइड का कलर जो है या इनसाइड कलर वाइट हो सकता है, वाइट पेंटिंग।
ओके, ये आप सोच रहे हो इसको फिर से हम कलरिंग करें, ठीक है, या हो सकता है ऑलरेडी सफ़ेद है, आप कुछ उसमें कलर ऐड करना चाहते हो। Okay, maybe you are fond of white colour, ये भी हो सकता है। ओके, ऑलराइट, um, हम्म, मुझे लग रहा है कि कोई बुजुर्ग आपके घर में हो सकता है कि आपको काफ़ी ज़्यादा समय दे, आ, आपको कुछ गाइडेंस दे, आपको एक जगह, या आप आपके पार्टनर या आप आपके बहन जो भी है, भाई है, आपको दो पर्सन को एक साथ इकट्ठा बिठाए और सुलझाए। आप दोनों में कुछ प्रॉब्लम्स अगर चल रहे थे उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। टॉरस इंपॉर्टेंट हो सकता है। आ, कोई आपको कमिटमेंट दे सकता है maybe, but after long time हो सकता है कि जिस आप वेट कर रहे थे रिस्पॉन्सेस के लिए, एच लेटर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। Okay, things are going very slow, जितना आप एक्सपेक्टेशन था, हो सकता है आपका करियर भी बहुत ज़्यादा स्लो स्लो जा रहा है। जिस तरह से आपको उम्मीद था कि फास्ट हो रहा है, बट यहाँ पे यूनिवर्स बोल रहा है कि धीरे धीरे ही आप बहुत कुछ सीख लोगे। अगर आप जल्दी जल्दी करोगे तो हो सकता है आपसे कोई मिस्टेक हो जाए और उससे काफ़ी ज़्यादा लॉसेस हो सकते हैं। ओके, ऑल राइट, मुझे लग रहा है कि आ, हम्म, कुछ क्लूज मैं फिर से देना, देने की कोशिश कर रही हूँ कि मुझे लग रहा है कि some of you okay are trying to save money, okay, और उसके लिए आप कुछ सोच रहे हो कि जो भी पैसा आ रहा है may be from your salary और फ्रॉम प्रॉफिट, या आप अगर कुछ सेविंग्स करना है तो किसमें करना है आप सोच रहे हो। And maybe some of you had made a plan okay to reinvest again. Capricorn बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, maybe you are setting online business या वर्चुअल नेटवर्किंग के सिस्टम के द्वारा आप कुछ करना चाहते हो। ओके, ऑलराइट, और देखते हैं कि क्या आ रहा है। आपके पास एक ऑफ़र है, ठीक है, जो आपको लग रहा है कि नहीं मुझे उस ऑफ़र को लेना बिल्कुल नहीं चाहिए, एंड you are just, आप मतलब बैक टर्न करके बैठे हो, नहीं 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 मुझे उस ऑफ़र को नहीं लेना है, और इसके वजह से काफ़ी आपका लाइफ जो है ना बोर्ड होते जा रहा है। आपको जो है ना एक्साइटमेंट महसूस नहीं हो रहा है। Maybe it is a relationship जो बहुत टाइम से तो चल रहा है लेकिन उसमें कुछ मज़ा नहीं आ रहा है आपका, वो आगे भी नहीं बढ़ रहा है, वो एक स्टैटिक हो चुका है, ठीक है, वो मतलब इवॉल्व नहीं हो रहा है, रिलेशनशिप इवॉल्व होने चाहिए ना दिन के दिन, उसमें कुछ एक्साइटमेंट तो डेफिनेटली होने चाहिए, but there is nothing like that. मतलब इस तरह से है कि it, it is now just like a burden to you, बोझ बन गया है वो। किसी को सपना आया होगा बहुत ज़्यादा रात के समय पे कि maybe you saw burning, burning somethings, आपने देखा होगा कि कुछ मतलब जल रहा है या कुछ ऐसा डरावना इवेंट आपने देख लिया होगा और आपको बहुत ज़्यादा डर लग जाएगा मतलब सुबह सुबह। फिर आप सोचोगे कि नहीं नहीं वो तो एक जस्ट सपना था, but maybe it was certain kind of indication. तो पे अटेंशन टू साइंस, ये एक मैसेज हो सकता है आपके लिए कि जो भी है ना आप थोड़ा सा अटेंशन देना, और वो हो सकता है उस दिन अमावस्या हो या हो सकता है यस न्यू मून या अमावस्या हो सकता है उस दिन होगा, मे बी इट्स पॉसिबल। कोई यहाँ पे स्ट्रांगली मुझे लग रहा है कि आपके तरफ उनका तो नज़र है, लेकिन आ, उनको डर लग रहा है, हेजिटेशन हो रहा है कि आपको कुछ बोले या नहीं बोले, आप कैसे रिएक्ट करोगे। Maybe this is a new partner और an ex, whatever be it is. कोई आप, आपके ऊपर जादू चलाने की कोशिश कर रहा है, मतलब आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहा है। ओके, यहाँ पे मुझे लग रहा है किसी को जामुन खाना बहुत पसंद है, वो काला जामुन भी हो सकता है, फ्रूट्स, या हो सकता है मिठाई में जामुन खाना पसंद होगा किसी को। ओके, पेड़ से तोड़ के खाते होंगे या मिठाई हो सकता है। Okay, maybe you are fond of eating, या maybe it is suggested that you should eat. अब मैं मिठाई वाला जामुन की अभी बात नहीं कर रही हूँ, वो फ्रूट्स वाला जामुन की बात कर रही हूँ। That it is suggested that you may eat that. Okay, all right, all right. Uh, मुझे इस तरह से ये भी लग रहा है कि someone, uh, is having a dog और अ पेट, और काफ़ी ज़्यादा समय आप उनके साथ कम्युनिकेशन करते हो और काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट मिलता है उनके साथ आपका। तो यहाँ पे क्या है ना, spirit worlds, animal spirit world से इस तरफ से आ रहे हैं कि जितना आप उनके साथ रहोगे या बातचीत करोगे, टाइम स्पेंड करोगे, काफ़ी ज़्यादा आपके जो चक्रस है ना उसमें बैलेंस हो सकता है, क्योंकि आप इनके साथ कम्युनिकेट कर रहे हो and they are very honest, they are very pure. Okay, उनमें तो कोई खोट नहीं होता ना। तो इस तरह से क्या है ना, आप एक अच्छा पॉजिटिव एनर्जी के साथ कनेक्ट हो रहे हो। Maybe you love street dogs और स्ट्रीट कैट्स, और कोई ऐसा कैट है या डॉग है जो आपके घर में आते हैं और आप उसको खाना खिलाते हो, ओके, और वो आपकी तरफ देखते रहते हैं इस तरह से कि होप है कि आप उसको खाना दोगे ज़रूर, या इन फ्यूचर हो सकता है आप जिस भी घर में शिफ्ट हो, ओके। काफ़ी ज़्यादा समय आप अपने, अगर आप एक स्टूडेंट थे या हो, काफ़ी ज़्यादा समय आपने टी, कॉफ़ी, कैंटीन्स इस तरह का जगह पे आपने अपना समय बिताया हो किसी क्लोज फ्रेंड के साथ। कोई यहाँ पे तो मुझे लग रहा है शर्ट्स, ओके, या आप टॉप्स खरीदने वाले हो, you are going to purchase them और ऑलरेडी हैव परचेज्ड, या आप मॉडल्स बहुत ज़्यादा, मतलब मॉडल्स को बहुत ज़्यादा देखते हो, ओके, उन वो क्या पहनते हैं, you follow their lifestyle a lot and try to adapt them. कुछ लोगों का ख्वाब है यहाँ पे मॉडल्स बनने का, मुझे लग रहा है यहाँ पे, या you wanted, you want to set an example for the society, मतलब आपको किसी भी तरह फेम, नेम, रेपुटेशन तो चाहिए। Okay, you want to become a star in your own field, that is your ambition and you will become, because मुझे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन दिखाई दे रहा है। Okay, some of you may be it is just an indication that, देखो यहाँ पे पैर का सिंबल बन रहा है, maybe you travel, okay, and definitely you get success over there. Travelling है और जहाँ पे भी आप ट्रैवल करोगे किसी का फेस दिख रहा है मुझे और वो स्माइल दे रहा है आपको, वाओ वाओ वाओ, या स्माइली भेज सकता है वो आपको। ऑल राइट, यहाँ पे किसी का सैड एनर्जी तो नहीं दिख रहा है, लेकिन आपका पैर देखो, या मुझे लग रहा है कि किसी इन हिंदू कस्टम्स और समथिंग लाइक that कि पैर, जब कोई नई दुल्हन आती है घर में तो पैर का सिंबल्स आता है, या हाथ का साइन जिस तरह से वॉल पे पोस्ट होता है उस तरह से हो सकता है। कोई यहाँ पे शैम्पेन का बॉटल यहाँ पे आ चुका है, so celebration is coming towards you. जितना मैं रीडिंग कर रही हूँ धीरे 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 और भी बहुत कुछ मैसेजेस यहाँ पे मुझे मिलते जा रहे हैं। Eight number is very important in your, uh, maybe your birthday, eight, seventeen, twenty six, इसका एज हो सकता है ट्वेंटी सिक्स, ओके, फोर्टी फोर किसी का एज हो सकता है, ओके। अगस्त इम्पोर्टेंट हो सकता है, maybe within eight days, eight hours, eight weeks, maximum to eight months आपके लाइफ में कुछ मोमेंट्स आए जो आप सेलिब्रेट करो। ओके, रिलेशनशिप में बहुत कुछ स्ट्रेंथ मुझे दिख रहा है यहाँ पे। Leo energy is very prominent over here.
किसी को मुझे लग रहा है कि प्लेटफॉर्म में उठ के आपको कुछ बोलना है, ठीक है। और देखो यहाँ पे कुछ चैरियट आ चुका है। Can you see this? Chariot का ये अम्ब्रेला और ये चैरियट आ चुका है। कैंसर इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो कुछ आप फॉरवर्ड मूविंग पे रहोगे, बैकवर्ड नहीं होगा, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? आप चलना ही स्टार्ट करोगे और वो आगे जाके सक्सेस होगा वो। And chariot is also the card for soulmate relationship, ठीक है। So definitely you are moving towards them, आप जा रहे हो आगे। Okay, Cancer sign is formed again. Bar bar cancer यहाँ पे बहुत ज़्यादा आ रहा है। बहुत ज़्यादा मूडी हो रहे हो आप, इमोशनल आउटबर्स्ट हो रहा है, आपको चिड़चिड़ हो रहा है कि आपके हर, हर समय में आपको लेट क्यों होता है, स्ट्रगल्स इतना क्यों करना पड़ता है। पर यूनिवर्स बोल रहे हैं उसी में ही मज़ा है, उसी में ही चैलेंज है। आप आगे जाके सब कुछ सही हो जाएगा, don't worry about it. Aquarius, Gemini, Libra कोई हो सकता है यहाँ पे। वर्ल्ड बन रहा है, so you can say that कि डाइवर्स कनेक्शंस, बहुत ज़्यादा कनेक्शंस आपकी तरफ आ रहे हैं जिसमें से आपको ऑप्शंस मिलेंगे to choose from. You can get a world, you can say base of customers, clients, members. हो सकता है आप बहुत ज़्यादा मीटिंग करो, वर्चुअल मीटिंग करो, ओके, थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करो किसी के साथ आप, ठीक है। इस तरह से मुझे लग रहा है लॉन्ग डिस्टेंस आपका रिलेशनशिप डेवलप हो। रात के समय पे आप बहुत ज़्यादा कम्युनिकेट करोगे, ओके। एंड मे बी, uh, मैनिफेस्टेशन जो है ना वो आपको रात के समय पे और ज़्यादा करने चाहिए, जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ओके। आप एक बर्ड की तरह हो, छोटी सी बर्ड जो फ्लाई तो बहुत करना चाहता है, लेकिन आपका विंग्स जो है ना, आपका पंख जो है अभी भी थोड़ा सा नाजुक है, तो उसको स्ट्रेंथ दो, ठीक है, उसको और डेवलप करो, थोड़ा सा मैच्योर डिसीशंस आप लो and definitely will get the success, okay. किसी के बहकावे में नहीं आना है, यूनिवर्स आपको यही बोल रहे हैं क्योंकि आप बहुत ज़्यादा यंग हो, ठीक है, एनर्जेटिक हो आप, लेकिन आपको थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करना है और गाइडेंस आपको लेते रहना है। Maybe you are at a mature age but still भी आपके अंदर बचपना बहुत ज़्यादा है, ठीक है। So take decisions, okay, after consultation. यही रहा आपके लिए एक मैसेज। डेफिनेटली आपके तरफ जो भी आपका मैनिफेस्टेशंस है, it's going to be a great hit, ठीक है, it, it is going to be a great success for you, but only when you listen to universe guidance. जब तक आप गाइडेंस सुनोगे तब तक सही है, ठीक है। किसी कोई यहाँ पे अगर रीडिंग देख रहे हो तो कोट पहना हुआ होगा या कुछ जैकेट्स या कुछ पुल ओवर्स, इस तरह से मुझे लग रहा है।
Okay, 10 number is important. Okay, so maybe you see a lot eight, eight to ten weeks के अंदर आपके लाइफ में बहुत कुछ फास्ट डेवलप कर जाएगा। Now let me see through the decks कि क्या आ रहा है आपके लिए। ओरेकल कार्ड से देख लेते हैं। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए क्या मैसेजेस आ रहा है straight away from the universe. देखा ट्रांसफॉर्मेशन, बदलाव। 10 also is a number for transformation, ठीक है। तो हैपनिंग जो भी आपके, आपके लिए होगा that is for your highest good. Okay, the best is yet to come. जिस तरह से मैंने आपको लास्ट में बताया था वही आ रहा है, the best is yet to come. Wait करो, अभी आपका जो पंख है ना, इस तरह से मैंने आपको बताया, अभी भी उसको डेवलप होना बाकी है, ठीक है। तो इस तरह से मुझे दिख रहा है कि of course best the prosperity abundance वो आपकी तरफ आ रहा है। थोड़ा सा वेट करो, आपके फेस पे, इसलिए मैंने वहां पे देखा था स्माइल, तो स्माइल आपके फेस पे जरूर होगा। पर्सनल गोल्स भी आपके फुलफिल होंगे फ्यूचर में, और आपके जो करियर रिलेटेड गोल्स है वो भी फुलफिल होंगे। ओके, नेक्स्ट देखो मैजिकल गेटवे, कुछ ब्लॉक था जो अनब्लॉक होने वाला है, ठीक है। आप खुद उस दरवाजे को खोलोगे एक चाबी को लेके, तो सारे दरवाजे आपके लिए खोल रहे हैं। Opportunities are there, greatest rewards are there, इसलिए मुझे वहां पे बॉक्स दिखा था, ठीक है। लास्ट देख लेते हैं, विश वाइजली। देखो मैनिफेस्टेशन था, जब भी आपको विशेस मांगने हैं, use your wishes wisely to manifest your heart's desire and take practical steps towards making. सिर्फ सपना देखना नहीं, इल्यूशन में नहीं रहना, उसको ग्राउंड रियलिटी में भी, ठीक है, आप ही को बदलने हैं, आप ही कर सकते हो, आपके अंदर ही वो ताकत है, आपके अंदर वो पावर है। So use not only your intuition but also practical भी स्टेप आप अप्लाई कीजिए। सिर्फ मैनिफेस्टेशन से नहीं होता, you have to work towards them also. देखो लास्ट में क्या आया है, होप। तो जितना भी आपका एक्सपेक्टेशन है वो ग्राउंड रियलिटी में बन सकते हैं इफ यू हैव होप। अगर आपने उम्मीद छोड़ दिया तो कुछ नहीं हो सकता। अगर आपके पास उम्मीद है तो उम्मीद से ही जिंदगी कायम है। So everything will be coming towards you at the right time, ठीक है। So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness. Thank you so much and love you a lot.